नमस्कार। आज हम आपको बताएंगे कि आरती लेने का क्या होता है अर्थ, Kya Hai Aarti Ka Arth। शास्त्रों में बताया गया है कि आरती शब्द संस्कृत के आर्तिका शब्द से बना है, जिसका अर्थ है अरिष्ट, विपत्ति, आपत्ति, कष्ट और क्लेश। भगवान की आरती को नीराजन भी कहा जाता है। नीराजन का अर्थ है किसी स्थान को विशेष रूप से प्रकाशित करना। शास्त्रों में बताए गए नियमों के अनुसार आरती के इन्हीं दो अर्थों के आधार पर भगवान की आरती करने के दो कारण बताए गए हैं। आरती करने का पहला कारण, आरती में दीपक की लौ को देवता के समस्त अंग प्रत्यंग में बार-बार इस प्रकार घुमाया जाता है कि भक्तगण आरती के प्रकाश में भगवान के चमकते हुए आभूषण और अंगों का प्रत्यक्ष दर्शन कर सकें और संपूर्ण आनंद को प्राप्त कर सकें। ईश्वर की छवि को अच्छी तरह निहार कर हृदय में भर सकें। इसलिए आरती को नीराजन कहते हैं, क्योंकि इसमें भगवान की छवि को दीपक के लौ से विशेष रूप से प्रकाशित किया जाता है। आरती करने का दूसरा कारण, साधक अपने आराध्य के अरिष्टों को दीपक की लौ से नष्ट कर देता है। भगवान का रूप सौंदर्य अप्रतिम होता है। जब भक्त उन्हें एक टक निहारता है तो उन्हें नजर भी लग जाती है। आरती के दीपक की लौ से भगवान के समस्त अरिष्टों को दूर करने का प्रयास किया जाता है। आरती लेने का ये होता है अर्थ। भगवान की आरती होने के बाद भक्तगण जब दोनों हाथों से आरती लेते हैं, उसमें भी दो भाव होते हैं। पहला, जिस दीपक की लौ ने हमें अपने आराध्य के नख शिख के इतने सुंदर दर्शन कराए हैं, उसकी हम बलैया लेते हैं, सिर पर धारण करते हैं। दूसरा, जिस दीपक की बाती ने भगवान के अरिष्ट हरे हैं, जलाए हैं, उसे हम अपने मस्तक पर धारण करते हैं। इस संसार की रचना पंच महाभूतों पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश से हुई है। इसलिए आरती में ये पांच वस्तुएं भी शामिल रहती हैं। पृथ्वी की सुगंध कपूर, जल की मधुर धारा घी, अग्नि दीपक की लौ, वायु लौ का हिलना, आकाश घंटा, घंटी, शंख, मृदंग आदि की ध्वनि का प्रतिध्वनित करते हैं।
इस प्रकार संपूर्ण संसार से ही भगवान की आरती होती है। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगी किसी अन्य विषय पर आपको जानकारी देने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।